लो फिर से आ गई पृडणा आज क्या लगाना है नहीं आज कुछ लगाना नहीं है तो कुछ खाना होगा पहि हम लगाने वाले हैं हमारा हैरफॉरण रुखा टो नहीं रुखा पस, अरे सुनिये तो सही, ना तो कुछ खाना है और ना ही कुछ लगाना है, बहुत ही सिंपल सी एक चालेंज लेकर आई हूँ आज, जो कि सब के लिए एक open चालेंज है, एवरी सिंगल पर्सन अन इस वीडियो राइट ना, आई चालेंज यू, कि 21 दिन के लिए इस रेमेटी को करके देख लीजिए, और उसके बाद आपके उपर है, यह बाल विल बी यॉर कोट की फॉलो करना है, नहीं करना है, आपका हेर फॉल रुका की नहीं रुका, आपकी स्किन बेटल हुई की नहीं हुई, हेल्थ में थोड़ा सा इंप्रूव्मेंट दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, डेंसिटी बालों की काफी कम हो गई थी, वो बड़ी या नहीं, हेर री ग्रोथ हुई या नहीं, यह सब आपके उपर है, जैसा आप फॉलो करेंगे, वैसा रिजल्स आप पाएंगे, तो 21 डेज चालेंज आप ले रही है, या नहीं, नीचे लेकर अवस्चे बताएगा, कमेंस्मेंट देट की आज से शुरू कर र है, हाई अवरीबड़ी, वल्कम बाक तो देचानल, इंट्रदक्शन देखकर दरे तो नहीं, अक्चली इन चीज़ों के लिए मैं बहुत साथा कॉन्फिट होती हो ना, उस वे मैं थोड़ी सी जादा एक्साइट हो जाती हो, बट, देचालेंज रिमेंस ते से जहाँ, 21 द मैं हमेशा आप लोगों के साथ topical application share करती हूँ और verbally बताती हूँ कि आप अच्छा खाये, अच्छे से रहिए, exercise कीजिए, and I hope आप लोग फॉलो करते हैं, जो लोग सिरफ topical application follow करते हैं, उनको शायद results नहीं मिलते हैं, और इसलिए वो लोग थोड़ा सा परेशान हो जाते ह कि हमें तो results नहीं मिले, आज मैं आपकी internal health पर काम करने के लिए हूँ, यानि कि अगर आपको किसी भी प्रकार की deficiency है, जिसके बारे मैं आपको पता है या नहीं पता है, whatever it is, लेकिन इसको follow कीजे, क्योंकि अगर deficiency है, तो fix हो जाएगी, और अगर deficiency नहीं है, तो आपकी जो भ कि मैं खुद ये 21 days challenge लेने वाली हूँ, और अपनी health के लिए, अपने परिवार की health के लिए, एक और better off step लेने वाली हूँ, तो please take this challenge, आप dermatologist है, आपको प्यारी सी पारलर वाली दीदी है, आपको ऐसे बच्चे हैं, जिसको pimple हो रखा है, whoever you are, please follow this and make the most out of it, nature ने हर चीज की remedy हमें already दी हुई है, इसी लिए, please make full use of it, तो करें शुरूर जल्दी से, सबसे पहली चीज जो आपको चाहिए, वो है Indian gooseberry and that is आवला, आवले के भारे में मैं इतना बता चुकी हूँ, मतलब कि मुझे ऐसा लगता है कि आप तो मेरे पूरे परिवार को पता है कि zillions of nutrients के आपल के लिए बोलते हैं, an apple a day keeps a doctor away, now imagine आप 10 apples a day खा रहे हो, अगर आप एक आवला खा रहे हो तो, आवला is so potent, so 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 potent, बहुत साए लोग लिखते हैं कि हमारे आसपास, you know, आवला भी नहीं मिल रहा है, season नहीं है, whatever it is, देखिए, पहले तो आजकल हर season में हर fruit available है, पर अगर सीजनल नहीं भी है, तो आप आवला पाउडर ले सकते हैं, या ड्राइड आवला लेकर उसको सोक कर सकते हैं, और फिर इस्तमाल में ला सकते हैं, and this goes for every ingredient, जो मैं इहां पर यूज करने वाली हूँ, अगर actual ingredient नहीं है, तो आप ड्राइड फॉर्म में ओवरनाइट सोक कर ली हम करेंगे धीरे-धीरे, सबसे पहली चीज आवला जो मैं आप से कहीं, आप इसको कट कर लीजे, छोटे-छोटे पीसिज ले लीजिए, और अलग से रगतीजे, सिर्फ एक आवला, that's it, Number 2 आपको चाहिए, it's beetroot, अब beetroot के अंदर इतना vitamin C होता है, आपको पता है, पढ़ो आप इसके बारे में, इसके अंदर iron होता है, magnesium होता है, calcium होता है, and most important of all, यह आपके बालों का, जो hair fall होता है, उसको restrict करने में help करता, it is known, शोध में बाया है, अब बहुत चाहे लोग तो यह तीन चीजे तो फिक्स है, यह तो आपको लेनी ही लेनी है, अगर नहीं अवैलेबल है तो ड्राइड फर्में ले लीचेए, बाकी सारों के लिए है, बट प्लीज यह तो तीन बहुत इंपॉर्टन है, यह तो आपको लेके यानिया, इसके बाद आपको चाहिए, No. No.3, that is curry leaves, अब कड़ी पत्ते में, जो स्वाद होता है, तो हम सभी जानते है, कड़ी है, and everything we enjoy, लेकिन इसको वाश करके, इसके फ्यू, सिरफ एक ही स्ट्रैंड के जितने भी leaves आप ले लेंगे ना, और इसको चू कर लेंगे, अकेले, कितनी बार बताया मैंने आपको, तो दिगज है, कि अपने आप में सक्षम है, कि आपका hair fall रोग सकती है, लेकिन हम तो blend बना रहे हैं, तो सोचे क्या ताकत आपको मिलने वाली है, तो यहाँ पर मैंने सिरफ 3-4 पत्ते लिए हैं, उनके सारे के सारे, जितनी भी leaves है, वो collect कर ली है, handful of it, सिरफ एक मुटी, बहु नो प्रॉब्लम, ठीक है, फ्रेश तो हमेशा ही बेटर है, पर इस ओके नहीं है, तो धनिया के बीच भी बहुत अच्छा काम करते हैं, नो वरीज, नेक्स इंग्रिदियन विच इस फिफ्ट वन, वुड भी रोजमेरी लीव्स, देखे अगर फ्रेश आपके घर के आसपा अवैलेबल है, तब तो क्या ही कहने, लेकिन अगर ड्राइड रोजमेरी लीव्स भी हैं, तो धनिया के साथ आप ड्राइड रोजमेरी भी भी भीगा के रख सकते हैं, और नेक्स इजब हम ये ब्लेंड बनाएंगे, उसमें आप इसका जो ओवरनाइट शोग पानी बनेग सिर्फ इनकी डेफिशेंसी की वज़े से आपका हैर फॉल मनला बहुत बढ़ जाता है, तो ये दोनों यहां पर बहुत खुबसूरती के साथ फिक्स हो रहे हैं और आपको बहुतरी रिसाल्स ते रहे हैं, तो नाव वत नीच तो एक ग्राइड जार के अंदर यही एक आव जो ड्राइड सुखाई है तो उसका पानी आप इसमें लेंगे अगर फ्रेश है तो आप फ्रेशी इसमें लेंगे और अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, वाटनेक्स्ट इसके बाद चानने की गुस्ताख यह आप नहीं करेंगे क्योंकि इतना खुबसूरत फाइबर मता किट और जब डिरेकली आपके छनी में आपको मिल रहा है तो आपको बस फेकना है वो फेकना नहीं है अच्छे से मिलाई और स्मूदी की तरह पी जाए अगर बच्चे हैं या you know not very comfortable उपकाई आ जाती है you know कुछ गले में रेशा लगता है तो तो आप छान सकते हैं otherwise डिरेकली आज स्मूदी भी इसको पिया जा सकता है it's that amazing पर करी लिए इसके रेशे होते है no doubt इसलिए मैं इंसिस नहीं करूंगे कि जबर्दस्ती ऐसे पियो चानना है तो चान के रख सकते हैं आपकी मर्जी and consume this first thing in the morning सबसे पहली चीज आप लेंगे वो यही लेंगे a strong dose of vitamin C in your body a strong dose of vitamin D vitamin B12 सारे के सारे मिगमेशियम क्यार्शन हर चीज फर्स इंग मिली है digestive system को रेस्ट मिला है अभी you know वह बहुत अची good night sleep से आप उठे है और इसके बाद digestive system को सबसे पहले इतना बढ़िया चीज मिल गई आप सोचिए मैं तब खुशी हो जाएगा digestive system बोले का रहे क्या होग सब कुछ भूल जाइए मैं तो बोल प्रीदी प्रेणा चाल पर मात आईएगा फोमो होता है ना कि अरे मिसना कर दे हम कोई फोमो से डर्ने की जुरत नहीं है सारी रेमेडीज यही रहने वाली है इत्मिनान से पहले हैर फॉल को रोक लीज़ और फिर आकर जितनी रेमेडी इसक maltrait सबसे है पिषएयरोफ जी अचके इस सब्धानर हमने कैसे अशिवार का है कुछ भी हो सकता है हमіш नहीं है करिए पार के दोर्वेजिदेट चालेंज हम सब बताएंगे कि हमें कैसे रिजल्स हैं कैसा फील हुआ कुछ भी हो सकता है कुछ नहीं हमने तो कीसन पीया कई बार result यह थोड़ा रुक्के मिलता है अब इतना stress आप लेते हैं तो immediate थोड़े ना air fall हो जाता है रुक्के होता है थोड़ा समय लेता है फिर air fall start होता है exactly ऐसी remedies भी करते हैं और फिर result मिलता है किस दिन तो फिर भी काफी जादा समय है I'm pretty sure बहुत सारे लोग तो बीच में खुश हो जाएंगे काफी जादा so please give it a try और वापस आके हमें अवश्य बताएगा कि magic हो गया हम काफी हो गये मेरी videos किसी को भी offend करने के लिए नहीं बनाए जाती अगर कोई doctor कोई physician कोई parlor related salon related person सोचता है कि I you know offend them in any way मेरा purpose बिल्कुल ऐसा नहीं है it is just to help my family कि मैं ये सारी चीज़े हाँ पर आपके साथ शेयर करते हूं and क्योंकि इतनी पहफुल होती है इसलिए मैं आप लोगों को mention करते हो कि आप भी try कर सकते है so I hope everybody took it in a very positive and very exciting and काफी अच्छे वे में और try करके results हमें आपके बताएगा I'll see y'all in the next one with something magical till other than take really good care of yourself and know for sure क्या इचे लेकर बिताएगे टेकर अच्छे लेने वाली हूं और बहुत एच्छे रिजल्स पाने वाली हूं आप पीछे रह जाएंगे तो फिर बाद में मां तो लिएगा जल्दी से रिजिस्टर कर लो नीचे लिखो कॉमेंट्स में हम भी रेडी है